इमेजिन करिए कि आप अपने ऑफिस से आ रहे हैं और कुछ गुंडों ने जिनके पास एक्चुअल गन्स हैं, उन्होंने आपको पकड़ लिया है। उन्हें बस आपसे सिर्फ पैसे चाहिए, यानी अगर आप बिना किसी फोर्स के पैसे दे देंगे तो वो आपको हर्ट नहीं करेंगे। तो कोई भी व्यक्ति अपनी जान बचाने के लिए उस वक्त अपने वॉलेट में जितने भी पैसे होंगे वो उन गुंडों को दे देंगे, क्योंकि अगर लाइफ रहेगी तो उतने पैसे आप सिर्फ एक हफ्ते में कमा लेंगे, लेकिन अगर जिंदा ही नहीं रहेंगे तो आपकी फैमिली का क्या होगा। ऑथर Vicki Robin ये कहती हैं, जब बात आती है लाइफ थ्रेट्स की या सर्वाइवल की, तो हम अपने लाइफ को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं पैसों से, लेकिन यही प्रिंसिपल हम अपने डेली लाइफ में यूज नहीं करते। यानी हम दिन रात मेहनत करते हैं, सैक्रिफाइसेस करते हैं, यहाँ तक कि अपनी हेल्थ के साथ भी कॉम्प्रोमाइज करते हैं, रिलेशनशिप्स खराब करते हैं सिर्फ पैसों के लिए। और फिर उन पैसों से हम वैसे चीजें खरीदते हैं जिससे हमें बहुत लिमिटेड टाइम तक खुशी मिलती है, जैसे ब्रांडेड फोन्स, कपड़े, गाड़ियां, घर। एक स्टेटस सिंबल्स को फॉलो करने में हम बहुत कुछ खो लेते हैं, क्योंकि ज्यादातर लोगों को पता ही नहीं होता है कि उन पैसों का सही इस्तेमाल कैसे करना है, ट्रू फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस कैसे अचीव करनी है। इसीलिए ऑथर Vicki Robin ये कहती हैं कि हर किसी को फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस को अचीव करने पर फोकस करना चाहिए, जिसका सिंपल सा मीनिंग है इतने पैसे आपके पास होने चाहिए और साथ ही साथ पैसिवली पैसे आपके बैंक अकाउंट में आते रहने चाहिए बिना एवरीडे काम किए। इसके फायदे ये हैं कि आप वो सारी चीजें कर सकेंगे जिसमें आप पैशनेट हो और आप अपने परिवार के लोगों को भी फुल्ली फाइनेंशियली सिक्योर रख पाएंगे बिना ये सोचे कि अगले महीने की ईएमआई कैसे पे करनी है। और यही है ट्रू फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस। और आज हम ये जानने वाले हैं कि फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट कैसे बने, जिसके लिए हमें फाइनेंशियल नॉलेज गेन करनी पड़ेगी, जो मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया है इन डिटेल। तो आज के इस वीडियो में मैंने detail summary and explanation share किया है your life और your money, 9 steps to transforming your relationship with money and achieving financial independence book से, जिसके ऑथर हैं Vicki Robin. और इस बुक ने मेरी माइंडसेट चेंज कर दी है पैसों के बारे में, और मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपकी लाइफ में भी बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है। तो नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BookPillow यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हर हफ्ते आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी बुक समरीज जो personal finance, stock market and investing के ऊपर बेस्ड होते हैं। मेरा गोल इस चैनल से यही है कि मैं 10,000 लोगों को हेल्प कर सकूं उन्हें financialfreedom अचीव करने में। तो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, और अगर आपके पास टाइम की कमी है तो आप इस वीडियो की स्पीड भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन मेक श्योर करिए कि आप अपना कीमती वक्त इस वीडियो पर जरूर दें, क्योंकि ये बिल्कुल वर्थ it होने वाला है आपके लिए। ऑथर ने 9 स्टेप्स बताए हैं कैसे आप financialfreedom अचीव कर सकते हैं। Step number 1, change your relationship with money and calculate your net worth. Author Vicki कहती है कि पहला स्टेप है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस को अचीव करने के लिए, वो है अपना रिलेशनशिप को ठीक करे पैसों के साथ। इसका क्या मतलब है आप ये पूछ सकते हैं।
दो व्यक्ति में कैसा रिलेशनशिप है, इसे हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। यही ना कि उन दोनों में कितनी अंडरस्टैंडिंग है, वो एक दूसरे को कितना डीपली जानते हैं और समझते हैं, वो कैसे एक साथ लाइफ में ग्रो हो रहे हैं। तो इसी प्रकार हमें भी अपने पैसों के साथ एक बढ़िया रिलेशनशिप बनानी पड़ेगी, जिससे हमें ये पता होना चाहिए कि इन पैसों का सबसे बेस्ट इस्तेमाल मैं कैसे कर सकता हूँ, कैसे ये पैसे आपके और आपके फैमिली के लाइफ गोल्स को अचीव करने में हेल्प कर सकता है। ऑथर ने financial history of an individual concept को सिखाया है इस बुक में, यानी जब से आप पैदा हुए हैं और आज के इस डेट तक पैसों के साथ आपका क्या व्यवहार रहा है। अगर आपको लगता है कि आपने कुछ भी नहीं कमाया है और आप सेटिस्फाइड भी नहीं है, तो आपको अपनी लाइफ को 10 साल पीछे करना है, यानी आपको रिवाइंड करना है और आज से कंपेयर करना है कि उस वक्त हो सकता है आपके पास खुद का घर ना हो, लेकिन आज आपके पास चाहे छोटा सा ही सही, लेकिन एक अपना खुद का घर है। 10 साल पहले शायद आपकी सैलरी 5000 पर मंथ थी, लेकिन आज आप 1 लाख रुपए से ज्यादा कमा रहे हैं। 10 साल पहले आपके पापा ही सिर्फ एक लौते कमाने वाले थे और आज आप अपने पैसों से अपना घर चला रहे हैं और पूरे फैमिली को हेल्प कर पा रहे हैं। इसी तरह आपको अपना फाइनेंशियल जर्नी को रिक्रिएट करना है, इससे आपका रिलेशनशिप और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है पैसों के मामले में। कमेंट में मुझे आप जरूर बताइए कि आपकी फर्स्ट सैलरी कितनी थी और आपने उन पैसों का क्या किया था। ये छोटा सा टास्क आपकी जर्नी को रिक्रिएट करने में हेल्प करेगा और लोगों को भी इंस्पायर करेगा जब वो आपके कमेंट को पढ़ेंगे। चलिए हम एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक नोटबुक पे आप हेडिंग लिखिए मनी और वो तीन शब्द आपके मन में क्या आते हैं और वो क्यों आते हैं ये लिखकर उस पेज की फोटो आप मुझे Instagram पर भेज सकते हैं। मैं आपके सारे डीएम्स को पढ़ूंगा। अगर मैं अपनी बात करूं तो वो तीन वर्ड जो मेरे माइंड में आते हैं जब मैं सुनता हूं मनी, वो है फ्रीडम, हैप्पीनेस एंड हेल्थ। मुझे पर्सनली ये लगता है कि अल्टीमेट फ्रीडम पैसों से ही आ सकती है। कोई कितना भी बोले कि पैसे मैटर नहीं करता लाइफ में, एक्चुअली वो खुद बहुत अमीर होते हैं। शाहरुख खान ने एक इंटरव्यू में ये कहा था कि first become rich then become philosopher, वरना कोई आपको सीरियसली नहीं लेगा। तो मेरा ये मानना है कि पैसे से आपको डेफिनेटली फ्रीडम मिलती है, चाहे आप मानो या ना मानो। दूसरा है हैप्पीनेस, और उसका रीजन ये है कि क्योंकि मुझे पता है कि उन पैसों से मुझे क्या करना है जिससे मुझे ट्रू हैप्पीनेस महसूस होगी। जैसे I love travelling, adventure sports, नए लोगों से मिलना, नए कल्चर के बारे में सीखना, और बहुत चीजें हैं जिनमें मैं पैशनेट हूँ जिसे करने के लिए पैसा ही सबसे बड़ा रोल प्ले करता है। तीसरा मेरे लिए है हेल्थ। अगर आप फाइनेंशियली फ्री हैं और आप अपने पैशन पे भी फोकस कर पा रहे हैं तो आप ऑटोमेटिकली ये चाहेंगे कि आपकी हेल्थ अच्छी हो, जिसके लिए आप डिफरेंट एक्टिविटीज कर सकते हैं। न्यू जर्सी एग्रीकल्चरल एक्सपेरिमेंट के कुछ डिफरेंट स्टडीज का रिजल्ट बताया गया है जिसमें हमें मेजर डिफरेंस दिखता है एक हेल्दी व्यक्ति के इनकम में। जैसे कि एक स्टडी में पता चला है कि एक नॉन स्मोकर की नेटवर्थ दुगनी होती है एक हेवी स्मोकर से।
तो आपको अपने पैसों के साथ रिलेशनशिप बिल्कुल अच्छा होना ही चाहिए, तभी आप लॉन्ग टर्म तक अमीर रह सकते हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट है कैलकुलेटिंग your net worth. Author कहती हैं कि आपको अपना ग्रॉस इनकम एस्टिमेट करना है कि आपने आज तक कितने पैसे कमाए हैं। ये करने के लिए आप अपना बैंक स्टेटमेंट, सैलरी रिसीट या बस कुछ एस्टिमेट कर सकते हैं कि कितना अभी तक आपने कमाया है। फॉर एग्जाम्पल 2018 में आप ग्रेजुएट हुए, आपकी प्लेसमेंट भी हुई 3 लैक्स पर एनम सीटीसी पर, इन हैंड आपको अप्रोक्सीमेटली बीस हजार रुपए महीने मिलते थे। वहां पर आपने दो लाख चालीस हजार रुपए कमाए 2018 में। 2019 में आपने जॉब स्विच किया और आपका सैलरी भी इंक्रीमेंट हुआ 5 लाख सीटीसी पर, जहां पर आपको तीस हजार रुपए मिलने लगे इन हैंड। 2020 में आपने फिर से स्विच किया और आपको 7 लाख सीटीसी मिलने लगा और करंटली आप 9 लाख सीटीसी पर काम कर रहे हैं। तो कैलकुलेशन इजी रखने के लिए मान लेते हैं कि तीन सालों में यानी 2018 जनवरी से 2021 के दिसंबर तक आपने कुल 20 लाख रुपए कमा लिए हैं। ध्यान रहे कि ये आपकी सेविंग्स नहीं है, बल्कि इतना अमाउंट आपने कमाया है जिससे हमने अभी तक एक्सपेंसेस को डिडक्ट नहीं किया है। तो चलिए हम नेटवर्थ कैलकुलेट करते हैं। जब आपने ये अप्रोक्सीमेटली कैलकुलेट कर लिया कि आपने कितने पैसे कमाए हैं, देन आपको ये कैलकुलेट करना है कि कितने पैसे बचे हैं आपके पास। तो आपको एक शीट में दो कॉलम बनाना है, एक तरफ एसेट एंड दूसरी तरफ लाइबिलिटीज। एसेट यानी वो जहां से पैसे आते हैं और लाइबिलिटीज जहां पर पैसे खर्च हो जाते हैं। एसेट में आपका current bank balance, investment portfolio, properties का वैल्यूएशन आता है। लाइबिलिटीज में आपको मेनली लोन्स आते हैं। तो मान लेते हैं कि आपका एसेट है अभी कुल 10 लाख रुपए। इसका मतलब है कि आपके पास 3 लाख रुपए सेविंग्स पर है, 7 लाख रुपीस आपने इन्वेस्ट कर रखा है और फिलहाल आप रेंट पे रहते हो तो कोई प्रॉपर्टी नहीं है और ना ही कोई लोन है आपके ऊपर। इसका मतलब है कि आपका नेटवर्थ हुआ 10 लाख रुपीस। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं देन आपका कैलकुलेशन डिफरेंट होगा। एज्यूम करते हैं कि आपका 1 करोड़ का नेटवर्थ है। After deduction of liabilities from the asset, एक बिजनेसमैन का नेटवर्थ डेफिनेटली ज्यादा होगा बिकॉज ऑफ डिफरेंट एसेट्स जैसे प्रॉपर्टीज, इवन मशीनरी भी एसेट होती है, but of course it's a depreciating asset, यानी इसका वैल्यू हर साल कम हो रहा है। तो ऑथर के अनुसार अगर आप अपना नेटवर्थ कैलकुलेट कर लेते हैं तो आपको एक रोड मैप मिल जाता है कि इसे कैसे बढ़ाना है, लेकिन साथ ही साथ आपको डिस्करेज नहीं होना है अगर आपकी वैल्यू अभी कम है तो। तो पहले स्ट्रैटेजी में हमने सीखा कि अपना रिलेशनशिप को ठीक करना है पैसों के साथ, जिसके लिए हमें दो चीजें करनी है। पहला ये कि अपना फाइनेंशियल पास्ट को रिक्रिएट करना है जिससे हमारा रिलेशनशिप पैसों के साथ अच्छा रहे, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि पॉजिटिव रहे पैसों के मामले में। और दूसरा, आपको अपना नेटवर्थ कैलकुलेट करना है जिससे आपको एक रियलिस्टिक आइडिया मिल जाएगा कि आप अभी कहाँ स्टैंड करते हो और इसे आपको कैसे बढ़ाना है, वो भी आपको रोड मैप क्रिएशन में हेल्प करेगा। तो यही था strategy number 1। Strategy number 2 है जो मैंने इस बुक से सीखी है, वो है calculate your hourly income and grow it. Author कहती हैं कि हमें अपना पर आवर इनकम कैलकुलेट करना है और हमारा गोल होना चाहिए कि हमें उसे बढ़ाना है।
जैसा कि हम सभी को ये चीज़ पता है कि टाइम सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, जो कभी भी वापस नहीं ला सकते हैं आप, चाहे आप कितने भी पैसे कमा लो। तो जब आप डेली ऑफिस में 9 से 10 घंटे काम करते हैं तो बेसिकली आप अपना टाइम को ट्रेड कर रहे हैं पैसों के लिए, यानी the amount of work you are doing, you are getting paid for it. लेकिन चलिए हम इस माइंडसेट को और डीपली समझकर अपना रिलेशनशिप को और स्ट्रॉन्ग करते हैं पैसों के बारे में। तीन कॉलम बनाते हैं, पहला मंथली आवर्स, दूसरा अर्निंग्स, तीसरा रुपीस अर्न्ड पर आवर। अगर आपकी सैलरी है पचास हजार रुपए और आपका वर्क शिफ्ट है Monday to Saturday nine hours at office in a month, तो मार्च 2022 में आप ऑफिस 27 डेज जाएंगे, तो आपका पर डे एट ऑफिस का इनकम है पचास हजार divided by 27 days which is 1852 rupees per day. और पर आवर से करेंगे तो 1852 डिवाइडेड बाय 9 आवर्स तो 205 रुपीज आपकी पर आवर इनकम है। तो पहले कॉलम में डालेंगे 243 आवर्स। जब आप 9 आवर्स को मल्टीप्लाई करते हैं 27 डे से तो आपको ये वैल्यू मिलता है। अर्निंग्स में डालेंगे 50,000 और रुपीस अर्न्ड पर आवर है 205 रुपीस। लेकिन ये इनकम्प्लीट तरीका है अपना पर आवर इनकम कैलकुलेट करने का। ऑथर कहते हैं कि आपको एडिशनल टाइम जो आप ऑफिस के लिए रेडी होते हो, आपका कम्यूट टाइम, आपका पेट्रोल एंड डीजल का खर्च जो अभी बहुत महंगा हो गया है, आपका लंच का कॉस्ट, इसे भी आपको ऐड करना है, क्योंकि कभी-कभी हम एक्स्ट्रा काम भी करते हैं या फिर लेट नाइट तक प्रोजेक्ट्स के लिए काम करते हैं और उसे सबमिट भी करते हैं, जिसके लिए हमें कोई पैसे नहीं मिलते। तो मान लेते हैं कि अप्रोक्सीमेटली 55 रुपीज आपकी एडिशनल कॉस्ट है और अगर उसे डिडक्ट करते हैं आपके पर आवर में, यानी आपका रियल पर आवर इनकम है 150 रुपीज और आपका गोल यही होना चाहिए कि आपको इसे बढ़ाना है। अब रियल क्वेश्चन यही है कि इसे बढ़ाई कैसे। ऑथर ये कहती है कि आपका हर एक एक्सपेंस को ट्रैक करना शुरू करिए आज से ही, चाहे वो कितना भी छोटा क्यों ना हो। इससे ये होगा कि आप और कॉन्शियस हो जाएंगे कि आप कहाँ-कहाँ पैसे वेस्ट कर देते हैं और कहाँ-कहाँ आप सही तरीके से पैसे को यूज कर रहे हैं। मुझे पर्सनली ये लगता था कि मैं काफी ज्यादा सेव करता हूँ, लेकिन जब मैंने अपना एक्सपेंसेस ट्रैक करना शुरू किया तो मैंने ये देखा कि मैं एक्चुअल में मैं जितना एस्टिमेट करता हूँ उससे 30 से 40% ज्यादा मैं खर्च कर रहा हूँ। ट्रांजेक्शन को ट्रैक करने का सबसे बेस्ट बेनिफिट है आपका अपने पैसों पर कंट्रोल बढ़ेगा, दूसरा आप ओवर स्पेंडिंग से बचते हैं, तीसरा आपका फाइनेंशियल स्ट्रेस कम होता है, चौथा आपको रियलिटी चेक भी मिलता है कि क्या आप सही में राइट ट्रैक पे हो या नहीं। प्ले स्टोर और ऐप स्टोर में आपको कई सारी फ्री मनी ट्रैकिंग ऐप मिल जाएंगी जो आपको हेल्प करेगी हर एक ट्रांजेक्शन को ऐड करने में, और मंथ के एंड में आपको समरी भी मिल जाती है कि आपने कितना कमाया और आपने कितना खर्च किया और किन किन चीजों पर खर्च किया। तो ये इनडायरेक्ट मेथड है of increasing your per hour income. लेकिन अब हम सीखेंगे डायरेक्ट मेथड, जिसमें पहला स्ट्रैटेजी है being efficient with what you do. No matter आप अगर जॉब कर रहे हैं या फिर आप बिजनेस कर रहे हैं, आपका गोल अगर ये है कि आपको अपना इनकम रेट बढ़ाना है, then you have to be efficient with what you do. आपको मैक्सिमम आउटपुट अचीव करना है कम से कम टाइम में।
एग्ज़ाम्पल, आपको अगर मुंबई से गोवा जाना है बाय कार, देन या तो आप बहुत लंबी लंबी ब्रेक्स लेकर जा सकते हैं, जहाँ पर 12 आवर्स का जर्नी को आप 16 से 18 आवर्स का जर्नी कर सकते हैं, या फिर आप इफिशिएंटली सेफ्टी के साथ कम ब्रेक लेकर 11 आवर्स में वहाँ पहुँच सकते हैं, जिससे आपको 6 टू 8 आवर्स का टाइम बचता है, जिसे आप इंजॉय कर सकते हैं। तो आपको अपने काम में भी इतनी प्रोडक्टिविटी लानी होगी जिससे आपका दिन में एटलीस्ट एक से दो घंटे आप सेव कर सको। स्ट्रैटेजी नंबर टू है increase your speed of work. जब आप एक से दो महीने से इफिशिएंटली आप फोकस कर पा रहे हैं, देन आपको ये स्ट्रैटेजी यूज करना है कि आपको अपना स्पीड ऑफ वर्क को इंप्रूव करना है, जिससे आप अपनी स्पीड बढ़ा सके और अपने टाइम टेबल को आपको ऑप्टिमाइज करना है। इलॉन मस्क भी अपने इफिशिएंसी के स्पीड के लिए जाने जाते हैं और जो भी बिलियनियर्स हैं इस दुनिया में या फिर जो बंदा सक्सेसफुल भी है अपनी लाइफ में, उनका one of the secret of success है इफिशिएंसी और उनकी स्पीड, जिस वजह से वो ज्यादा अर्न कर पाते हैं और लाइफ को भी इंजॉय कर पाते हैं। तीसरा है डेलीगेट, यानी अपने काम को किसी और से करवाना। अपने ऑफिस में जो आपसे जूनियर है, कुछ काम आप उनसे करवा सकते हो, या आपका एक बिजनेस है तो आप किसी को रिक्रूट कर सकते हैं जो आपका कोई काम आपसे अच्छे से कर सके आपसे कम टाइम में। और हमारा गोल यही है कि हमें ज्यादा से ज्यादा टाइम सेव करना है, जिसमें जो स्ट्रैटेजी नंबर फोर है उसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो स्ट्रैटेजी नंबर फोर है learn a new high paying skill. आप जो भी अभी टाइम सेव कर रहे हो, इफिशिएंट बनकर अपनी स्पीड ऑफ वर्क को फास्टर बनाकर या डेलीगेट करके इस टाइम को आप प्लीज वेस्ट ना करें। या तो आप एक पार्ट टाइम काम शुरू कर दीजिए या आप डिफरेंट हाई पेइंग स्किल सीख सकते हैं। हो सकता है कि आपको ये बहुत ज्यादा टफ लग रहा हो, लेकिन अगर आपको अमीर बनना है खुद के दम पर, देन आपको हार्डवर्क तो करनी ही पड़ेगी और कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। ये है list of high paying skills in India जो आपको सीखना चाहिए अपने एक्स्ट्रा टाइम में। तो इस स्ट्रैटेजी में हमने सीखा कि अपने एक्चुअल पर आवर इनकम को कैलकुलेट कैसे करना है और हर एक ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करना है और साथ ही साथ कैसे हमें टाइम सेव करके डिफरेंट हाई इनकम स्किल सीखना है, जिससे हमारा per hour income rate improve हो और हम ज्यादा पैसे भी कमा सके, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको KukuFm ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ। ये India की लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर आपको 1000 आवर्स से ज़्यादा का ऑडियो कंटेंट अवेलेबल है, जो डिफरेंट नीशेस में है, जैसे self help, motivational, money management etcetera. मैं आपको KukuFm ऐप पर the science of success audio book को सुनने के लिए रिकमेंड करता हूँ, जिसके ऑथर है नेपोलियन हिल। ये बहुत ही अमेजिंग बुक है, स्पेशली अगर आपको लाइफ में अमीर बनना है और financialfreedom अचीव करना है, देन ये बुक आपको बहुत हेल्प करने वाली है। ऑडियो कंटेंट को कंज्यूम करना मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, क्योंकि आप किसी और टास्क के साथ ये कर सकते हैं और नॉलेज गेन कर सकते हैं। KukuFm ऐप का एनुअल मेंबरशिप है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़, पर अभी उनका एक ऑफर चल रहा है जिसमें आपको 50% ऑफ मिलेगा, यानी पूरे साल का मेंबरशिप सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। आपको बस कोड यूज करना है बी पी फिफ्टी, जिसका मतलब है BookPillow 50। ये ऑफर सिर्फ पहले 250 यूजर्स के लिए है, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आज ही डाउनलोड करिए KukuFm और अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करिए उनके लाइफ चेंजिंग ऑडियो कंटेंट से। स्ट्रैटेजी नंबर थ्री है कैटेगराइज योर मंथली स्पेंडिंग अभी तक आपने फाइनेंशियल पास्ट को रिक्रिएट करना सीखा और साथ ही साथ आपने ये भी सीखा कि अपना आवरली इनकम कैसे कैलकुलेट करना है और उसे आप कैसे बढ़ा सकते हो। इस स्ट्रैटेजी में ऑथर ने प्रैक्टिकल एडवाइस दिया है जिसमें आपको अपना मंथली स्पेंडिंग को डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड करना है। जैसे अगर आप हर मंथ म्यूचुअल फंड्स में एसआईपी कर रहे हैं देन उस कैटेगरी का नाम होगा इन्वेस्टमेंट आप अगर अमेज़न से अपने लिए कुछ चीजें ऑर्डर करते हैं हर महीने देन आप इसे ऑनलाइन शॉपिंग कैटेगरी कह सकते हैं। इसी तरह आपको housing transportation and entertainment etcetera जैसी कैटेगरीज क्रिएट करना है और अपना मंथली एक्सपेंसेस को इनमें इंक्लूड करना है। आप सेम तरीके से अपना इनकम भी इंक्लूड कर सकते हैं मंथली वाइज जैसे salary bonuses interest etcetera end of the month में दोनों को सब्सट्रैक्ट करके आपको एक रियल नंबर मिल जाएगा कि आपने एक्चुअल में कितना सेव किया है। लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी पता लग जाएगा कि आप अपनी लाइफ एनर्जी को किन चीजों पर वेस्ट किया है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपने एक एक्सपेंसिव आईपैड खरीदा है फोर्टी थाउजेंड रुपीज का और आप उसे बेरली यूज करते हो कुछ भी प्रोडक्टिव काम करने के लिए, इसका यह मतलब है कि आपने अपना बीस दिन का लाइफ एनर्जी वेस्ट किया है उस प्रोडक्ट को अफोर्ड करने में। मैंने यहाँ पे ये अज्यूम किया है कि आपकी डेली इनकम है दो हजार रुपए। सेम तरीके से जब भी आपको कुछ चीज एक्सपेंसिव खरीदना है तो आप उसे अपने डेली इनकम से कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको कितनी मेहनत करनी पड़ सकती है उसे चुकाने में। यहाँ पे ऑथर का मेन गोल यही है कि हमें अपनी लाइफ एनर्जी को उन्हीं चीजों पर स्पेंड करना चाहिए जहां पर आपको एक्चुअल बेनिफिट हो। अब आते हैं स्ट्रैटेजी नंबर फोर पे, जो है analyse your monthly spending in your sub categories. यहाँ पे ऑथर कहती हैं कि जब आप अपने मंथली एक्सपेंडिचर को देखते हैं तो क्या आपको सेटिस्फैक्शन मिलती है कि मैंने अपने लाइफ एनर्जी को सही चीजों पर यूज किया है। जिन भी चीजों पर आप सेटिस्फाइड है उसे आपको प्लस साइन ऐड करना है। जैसे अगर आपने बुक्स परचेज किया है या किसी नए कोर्स के लिए इनरोल किया है, देन इन लॉन्ग टर्म ये आपके लिए काफी फायदेमंद होने वाला है। उन चीजों या उन कैटेगरी में आपको माइनस साइन पुट करना है जिसमें आपको कोई भी खास खुशी नहीं मिली। जैसे आपने क्लब में बहुत पैसे वेस्ट कर दिए, या आपने कुछ ज्यादा ही एक्सपेंसिव शूज ले लिया, या फिर सेल देखकर आपने ज्यादा परचेज कर लिया, यानी आपने बहुत इंपल्सिव स्पेंडिंग की है इस महीने। और जिन कैटेगरी में आप न्यूट्रल थे वहां पे आपको जीरो पुट करना है। ऐसा करने से आपको ये पता चल जाएगा कि आपकी लाइफ एनर्जी को किस डायरेक्शन में चैनलाइज करना है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के लिए और अपने आप को सेटिस्फैक्शन फील कराने के लिए। स्ट्रैटेजी नंबर फाइव है make a wall chart to track your progress. Author का ये कहना है कि financialfreedom को पाने के लिए या कोई भी चीज पर लॉन्ग टर्म तक टिके रहने के लिए उसे आपको हैबिट में बिल्ड करना पड़ेगा। इसीलिए ऑथर का एक यूनिक स्ट्रैटेजी आपके साथ वो शेयर करती है। आपको एक पेज पर एक चार्ट बनाना है जिसमें वर्टिकल एक्सिस में होगा मनी एंड हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर होगा टाइम। जो भी आप मनी सेव कर रहे हैं उसे आपको इस ग्राफ में पुट करना है। ये आप चाहे तो अपने Phone में या Laptop में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ऑथर का गोल ये है इस ग्राफ को आपको ऐसी जगह पुट करना है जहां पर आप डेली इसे देख सको। ये आपके लिए कांस्टेंट रिमाइंडर होगा कि आपको जर्नी में और अभी कितना हार्डवर्क करना है।
स्ट्रैटेजी नंबर सिक्स है रिड्यूस योर एक्सपेंसेस। इस स्ट्रैटेजी को मुझे डिटेल में एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है बिकॉज आपको ऑलरेडी पता ही है कि आपको अपने एक्सपेंसेस को रिड्यूस करना है, जितना जरूरी है उतना ही आपको खर्च करना चाहिए और living below your means concept को आपको अच्छे से यूज करना चाहिए और अपनी लाइफ में भी अप्लाई करना चाहिए, जिससे आप ज्यादा पैसे सेव कर सके on a daily basis. Strategy number seven है value your life energy and increase your income. ये एक माइंडसेट है जो ऑथर ने शेयर किया है कि हमें अपनी लाइफ एनर्जी को वैल्यू करना पड़ेगा, हमें कॉन्शियसली ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि हमें अपना क्रूशियल टाइम कहाँ पे स्पेंड करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा Social Media यूज़ करते हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा मूवीज़ देखते हैं, देन आप अपनी लाइफ एनर्जी को अच्छे से यूज़ नहीं कर रहे हैं। आपका दिन में चार से छः घंटे ऐसा टाइम है जहां पर आपका मेंटल कैपेसिटी पीक पर रहता है और ऑथर ने इस पीक टाइम को यूज करने के लिए कहा है अपने इनकम को इंक्रीज करने के लिए, या फिर वो एक्टिविटीज करना है जो आपके इनकम को इंक्रीज करने में हेल्प कर सकता है। बुक्स, कोर्सेज, प्रैक्टिसेस, इन्वेस्टमेंट्स, ये सारी चीजें आपको लॉन्ग टर्म में काफी ज्यादा हेल्प करते हैं और इनकम को कैसे बढ़ाना है इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है स्ट्रैटेजी नंबर टू में। अब है स्ट्रैटेजी नंबर एट जो है एफ आई आर ई, जिसका फुल फॉर्म है financial independence retire early. Author ये कहती हैं कि अगर आपको फायर मूवमेंट का पार्ट बनना है तो आपको अभी से अपने सेविंग्स को इन्वेस्ट करना चाहिए डिफरेंट फाइनेंशियल एसेट में, जैसे stocks, bond, mutual funds and even कुछ पोर्शन आपको कमोडिटीज में भी इन्वेस्ट करना चाहिए। आपको सबसे पहले छह महीने से लेकर एक साल तक का इमरजेंसी फंड आपको सेव करना है अपने सेविंग्स अकाउंट में, और उसके अलावा आप जो भी अर्न करते हो वो सारे पैसे आपको इन्वेस्ट करना है लॉन्ग टर्म के लिए। और पावर ऑफ कंपाउंडिंग की वजह से आप करोड़पति बन सकते हैं with in fifteen to twenty years अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ इन्वेस्ट करते हैं तो। स्ट्रैटेजी नंबर नाइन है choosing the right investment option. Book में तो आपको different types of financial instrument में इन्वेस्ट करने के लिए कहा गया है, लेकिन अगर आपकी एज अभी तीस साल से कम है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इक्विटी में इन्वेस्ट करिए, यानी कंपनीज की शेयर्स को खरीदिए और उन्हें होल्ड करिए। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप मेरी दो वीडियो जरूर चेकआउट करिए। Number one, coffee can investing book summary and number two, index fund investing. ये दोनों ही परफेक्ट रहेगा और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और स्ट्रैटेजी नंबर नाइन को सबसे बेस्ट तरीके से आप इन्हीं दो वीडियो से सीख पाएंगे। तो वीडियो के समरी कुछ इस प्रकार है कि आज हमने नाइन स्ट्रैटेजी सीखी जो ऑथर Vicki Robin ने शेयर किया है अपने बुक में YOUR LIFE OR YOUR MONEY से, जिसमें पहला स्ट्रैटेजी है change your relationship with money and calculate your net worth. दूसरे स्ट्रैटेजी में हमने सीखा है कि अपना आवरली इनकम रेट को कैलकुलेट करना है और उसे ग्रो करना है। तीसरे स्ट्रैटेजी में हमने सीखा है कि मंथली स्पेंडिंग को कैटेगराइज करना है। चौथे स्ट्रैटेजी में हमने सीखा है कि अपने मंथली स्पेंडिंग को एनालाइज करना है। पांचवे में हमने सीखा है कि हमें एक चार्ट बनाना है जहां पर आप हर मंथ का सेविंग्स को पुट करना है, जिससे आप मोटिवेट हो सको एवरी डे फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के लिए। स्ट्रैटेजी नंबर सिक्स में ऑथर ने अपने एक्सपेंसेस को कम करने के लिए कहा है। स्ट्रैटेजी नंबर सेवन में हमने जाना कि अपनी लाइफ एनर्जी को सही डायरेक्शन में लगाना है जिससे हमें मैक्सिमम बेनिफिट मिले। स्ट्रैटेजी नंबर एट में हमने सीखा है अपने इन्वेस्टमेंट से पैसे कमाना बहुत ज़रूरी है अगर आपको लॉन्ग टर्म तक अमीर रहना है। और आखिरी स्टेप में मैंने आपको सजेस्ट किया है कि आपको इक्विटी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए।
उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समरी पसंद आई होगी। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप Reading, कीप ग्रोइंग।